In the evening a change came over her. सायंकाल के समय एक परिवर्तन आ गया, दादी माँ में एक परिवर्तन आ गया। She did not pray, उन्होंने प्रार्थना नहीं किया। She collected the women of the neighbourhood, उन्होंने आसपास, उन्होंने पास पड़ोस की औरतों को इकट्ठा किया। नेबरहुड माने होता है आसपास। गट एंड ओल्ड ड्रम, एक पुराना ड्रम, ड्रम माने होता है ढोल लिया। एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना शुरू कर दिया। एक पुराना ढोल लिया और ढोल को बजाना शुरू करना, बजाई और जो है गाना शुरू कर दिया। फॉर सेवरल हावर्स, कई घंटों तक। She thumped the sagging skin of the dilapidated dilapidated कई घंटे तक। सैगिंग माने देखिए ध्यान दीजिएगा, सैगिंग माने होता है दबाव के कारण नीचे की ओर ढलकना, लटकना। सैगिंग माने होता है नीचे लटकना। और डिलैपिडेटिड, डिलैपिडेटेड, डेटेड टूटा फूटा। ड्रम माने होता है वही नगाड़ा है, ढोल जिसको आप लोग बोल सकते हो। वॉरियर माने होता है योद्धा। तो देख लीजिए पूरे का। तो फॉर सेवरल हावर्स, कई घंटों तक। सी ट्रम्पेट माने पीटती रही, द सेगिंग माने झुक करके, जैसे आदमी जब ढोल बजाता है तो झुक जाता है। कई घंटों तक वह झुक करके ढोल को बजाती रही। Skin of the dilapidating drum, टूटा फूटा ड्रम, यानी जो टूटा हुआ पुराना जो ड्रम था, कई घंटों तक उस पर झुक करके वह जो है उसको पीट पीट करके बजाती रही। And sang of the home coming of warrior, and sang और गाई, और गाई, क्या गाई? The home coming of, home coming माने घर पर आने वाले, ऑफ वॉरियर माने योद्धाओं का, जो योद्धा थे, योद्धाओं के घर आने वाले गीत गाए। और जो योद्धाओं के जो पुराने जो कह सकते हैं आप पुराने गीत, योद्धाओं के पुराने पुराने योद्धाओं के घर आने वाले गीत गाए। We had to We had to persuade, we had to persuade her. Persuade माने होता है आग्रह या समझाना, आग्रह करना या समझाना। We had to persuade, हमें उन्हें समझाना पड़ा या आग्रह करना पड़ा। हर है टू स्टॉप, रोक दें, to avoid the over straining. Over straining माने होता है अत्यधिक थकान। हम लोगों को यानी पूरे परिवार को आ, उन्हें इस अत्यधिक थकान यानी अत्यधिक मेहनत भरे कार्य को रोकने के लिए समझाना पड़ा। यानी ढोल बजाने वाली जो प्रक्रिया थी और गाने वाली प्रक्रिया थी, इसको रोकने के लिए आग्रह करना पड़ा। देखो, परसुएड माने होता है आग्रह करना और ओवरकमिंग माने ओवर स्ट्रेनिंग माने होता है अत्यधिक थकान। अत्यधिक थकान से बचने, अवॉइड माने बचना होता है, अत्यधिक थकान से बचने के लिए हमको, हमें उन्हें समझाना पड़ा। This was the first time, यह पहला अवसर था। This was the first time since I had known her that she did not pray. यह पहला अवसर था जब हम जाने कि she had, she did not pray, उन्होंने प्रार्थना नहीं की। यह पहला अवसर था जब हमको मालूम हुआ कि हम लोग जाने कि दादी माँ ने प्रार्थना नहीं। The next morning, अगली सुबह, शी वाज टेकन इल, अगली सुबह वह दादी माँ जो थी अब अत्यधिक काम किया, ढोल खूब बजाई, नगाड़ा, और क्या हो गई, बीमार हो गई। अत्यधिक बजाने के कारण दादी माँ बीमार हो गई। It was a, it was a mild fever, हल्का बुखार था। And the doctor told us, और डॉक्टर हम लोगों को बताया, that she, that it would go, यह चला जाएगा, बुखार उतर जाएगा। But my grandmother thought differently, मेरी दादी माँ जो थी, लेकिन मेरी दादी माँ वह अलग ही सोची। शी टोल्ड अस, वह हम लोगों को बताई या हमें बताई, that her end was near, उन्होंने कहा कि अब उनका अंतिम समय नजदीक है। She said, उन्होंने कहा, that since only a few hours before the close of last chapter of her life. She said that, उन्होंने तब कहा, since only a few hours, कुछ घंटे पहले, the close of the last chapter of her life, उनके जीवन के अंतिम, उनके जीवन के अंतिम अध्याय के समाप्त होने, यानी दादी माँ अपनी मृत्यु के कुछ पहले उन्होंने कहा था।
She had omitted to pray. She had omitted, omitted माने होता है टालना, omitted. She had omitted to pray, उन्हें अपनी प्रार्थना को टालनी पड़ी या टाल दिया। She was not going to waste any more time talking to us. She was not going to waste, वह खोने वाली नहीं थी, एनी मोर माने और अधिक, टाइम माने समय, टॉकिंग टू अस माने हम लोगों से बात करने में, हम लोगों से बात करने में अपने समय को वह व्यर्थ नहीं करना चाहती थी, बर्बाद नहीं करना चाहती थी। वी प्रोटेस्टेड, हमने विरोध किया। But she ignore our protests, लेकिन उन्होंने हम लोगों का जो भी विरोध था उसको इग्नोर कर दिया, अनदेखी कर दिया, नकार दिया, टाल दिया। She lay peacefully in bed praying, वह प्रार्थना करती हुई बेड में लेटी थी। एंड टेलिंग हर, बोलती थी अपने आप से, बेड अपने आप बिस्तर में ही वह प्रार्थना करती हुई पड़ी थी, या जाप करती थी, ऐसा भी कह सकते हो। Even before we could suspect, even before we could suspect, हम शंका कर सकते थे। हर लिप्स स्टॉप्ड, उनके होठों के रुकने से पहले, बिफोर है, मूविंग, उनके होठों के रुकने से पहले हम शंका कर सकते थे। And the rosary fell from her lifeless finger, fell from her lifeless निर्जीव, फिंगर माने होता है उंगली, और आशंका करने से पहले होंठ हिलने बंद हो गए और माला जो थी उनकी निर्जीव उंगलियों से गिर पड़ी। ओमिटेड, ध्यान दीजिएगा। Telling her and rosary fell, R O rosary है, रोजरी में माला होता है, फेल गिर पड़ी, फ्रॉम हर लाइफलेस फिंगर निर्जीव शरीर से, अर्थात दादी माँ मर गई। जो पूजा करने के लिए उन्होंने जो रोजरी लिया था, माला लिया था, उनके निर्जीव शरीर से गिर पड़ा। A peaceful pallor spread on her face, pallor माने होता है पीलापन, उनके शरीर पर एक पीलापन छा गया चेहरे पर। And we knew that she was died, और हम जान गए कि दादी माँ मर गई। We lifted her off the bed, हम लोग उसको यानी हमने उनको, घर वाले जो थे मिल करके हमारे साथ बिस्तर से बाहर निकाले। And as it's customary, customary माने जो रीत रिवाज होता है, रीति रिवाज के अनुसार laid her on the ground उनको ज़मीन पर लेटा दिया and covered her with a red shroud कफन। और एक श्राउड जिसको बोलते हो, और श्राउड में कफन होता है, और एक लाल कफन से उनको जो है ढक दिया। After a few hours of morning after a few hours of morning सुबह के कुछ घंटे बाद we left her alone to make arrangement for the funeral in the evening और कुछ घंटे के विलाप के बाद जो है हम लोग अंतिम संस्कार की व्यवस्था है तो उनको अकेला छोड़ दिया। उनको अकेला छोड़ दिया। We went to her room हम we went to her room उनके कमरे में गए। With a crude stretcher to take her to be cremated और सायंकाल हम उन्हें अंत्येष्टि हेतु ले आने के लिए जब एक अर्थी क्रूड अर्थी के साथ उनके कमरे में गए, जो टिट्ठी होती है, उनके कमरे में गए। The sun was setting, सूर्य डूब रहा था and had lit her room and had lit her room उनके कमरे में जलाया गया, लाइट किया गया। And veranda with a blaze of golden light और उनके कमरे में और बरामदे में सुनहरे प्रकाश को से आलोकित कर दिया। दीप जला करके, कुछ भी लाइट जला करके उनका जो गोल्डन लाइट है, सुनहले लाइट से जो है जला दिया गया। ब्लेज में जलना होता है। We stopped half way in the courtyard we stop मैंने हम रुक गए। हाफ़ मैंने आधे रास्ते तो कोर्ट यार्ड मैंने आँगन के। आँगन के आधे कमरे में आँगन के आधे रास्ते में हम रुक गए। All over veranda and in her room right up to where she lay dead. All over veranda पूरे बरामदे में, हमारे पूरे बरामदे में एंड इन हर रूम और दादी माँ के कमरे में right up the where she lay dead जहाँ पर वह मरी पड़ी थी। And shift wrapped in the red shroud और लाल कफन में लिपटी हुई थी। Thousand of sparrow sat scattered on the floor और फर्श पर हज़ारों हज़ारों जो है गौरैया बैठी थी। There way there was no chattering वे कोई चहचहाट नहीं करती थी। We felt sorry for the birds felt sorry दुख हुआ बहुत गौरैयों को देख करके। And my mother Fetched some bread for them और मेरी जो माँ थी, उन्होंने कुछ रोटी के टुकड़ों को जो है उनको दे दिया। She broke it into little crumbs उनको छोटे छोटे टुकड़ों में जो है तोड़ दिया रोटी के टुकड़ों को। The way my grandmother used to जैसे मेरी दादी माँ तोड़ा करती थी and throw it to them और उनके सामने फेंक दिया। The sparrow took no notice to the bread sparrow जो थी उन्होंने उस पर ध्यान नहीं दिया रोटी पर। When we carried my grandmother corpse up जब हम लोग अपनी दादी माँ को उठाए they flew away quietly वे चुपचाप चली गई। नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह the sweeper swept the bread crumble crumbs into the dustbin और अगली सुबह जो स्वीपर माने साफ़ करने वाला जो था, उसको रोटी के टुकड़ों को साफ़ करके डस्टबिन में डाल दिया। Thank you lesson समाप्त हुआ है।